आप ना अपने गांव का और जो भी अगल बगल का है वो लाइफ दिखाओ, ये पर्सनल लाइफ बिल्कुल भी ना दिखाओ, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता कि आपके लिए कोई हेट कमेंट करता है। हैं? <laughs> ऐसा हम नहीं कह रहे हैं कौनों से, ऐसा कह रहे हैं हमारे इंडिपेंडेंट जिज्जी के टरू वाले। टरू वालों का कहना है कि देखो जिज्जी, तुम्हारी जो ज़िंदगी है खुली किताब है, वो IT पर सबने पढ़ी है, बारी बारी से पढ़ी है। हालांकि जो खुली किताब है उसके चैप्टर आपने ना बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग रखे हैं, क्लियरिटी वाले नहीं हैं, कबो कुछ तो कबो कुछ। तो जिज्जी के जो खुली किताब की <laughs> जिंदगानी कहानी है बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन वाली है। तो भाई जनता जनार्दन, मतलब जो जिज्जी के जेन्युइन सब्सक्राइबर हैं, हम्म, वो अब नहीं चाहते हैं कि जिज्जी अपनी जिंदगानी कहानी यहाँ पर लेके आवे, ऐसी ऐसी बातें बतावे। तो भाई तुम लोगों से एक चीज़ बता दें, अभी विगत कुछ डेढ़ दो महीना पीछे चले जाओ, हमार जिज्जी नॉर्मल वीडियोस बना रही थी, तुम लोग नाच पीटो देख नहीं रहे थे, हैं भाई। जिज्जी का दस हज़ार, बारह हज़ार, तेरह हज़ार बड़ा मुश्किल से होता था, तब ना तुम लोग देखने नहीं आए। और जब से कंट्रोवर्शियल चीज़ें हो रही, जब से ऐसी वैसी सारी इमरती जैसी सीधी सीधी बातें हो रही हैं ना, तब से तुम लोग ना ऐसा एडवाइस कर रहे हो। तो देखो इमा सबका तुम्हार भी गलती है, जब कभी भी नॉर्मल नॉर्मल ये वीडियोस बनावे वही बनावे तो तुम लोग इंटरेस्ट नहीं लेते हो। तुम सबको भी ना मिर्च मसाला मसालेदार चीज़ें <laughs> बहुत ज़्यादा पसंद आती हैं। तो जी हाँ, हम बात कर रहे हैं छुटकी इंडिपेंडेंट जिज्जी का, जो इनका कल शाम को वीडियो आवा था और जिज्जी ने जो उसका टाइटल रखा है वो थोड़ा संदेहजनक है। देखिए जो बड़का बड़का ब्लॉगर हैं या छोटका छोटका ब्लॉगर हैं, इन सबके टाइटल ऐसे होते हैं कि भाई तुम सोचो ये किससे रिलेट करेगा, कागजी पति से या मम्मी से या भाई से या बड़कन्नी जिज्जी से, क्योंकि टाइटल जो ऐसा है वो किसी के रिगार्डिंग भी हो सकता है। जी हाँ, हमारे जिज्जी लोग ना गोल मोल बातें करती हैं, तो टाइटल का है, चलिए बात कर लेते हैं। उनको थोड़ा फील होता है बट ऐसा कुछ नहीं है। किनको? मम्मी को, कागजी पति को, सासू अम्मा को, मतलब कागजी सासू अम्मा को, I am so sorry मैं भूल गई कागजी लगाना है ना, या फिर भाई को, या फिर हमार, देखिए एक दो ही लोग और हैं जो यहाँ पर नहीं हैं, पटना में हैं। बात कर रही हूँ मैं <laughs> अपने जिज्जा जी की, पीएचडी धारक जिज्जा की, नोना जिज्जा की और हमार जिज्जी की। हम्म, तो ये जो नोना जिज्जा हैं और बड़कन्नी जिज्जी हैं, उनको कैसा फील होता है बट ऐसा कुछ नहीं। देखिए इन सब के जो कन्फ्यूजन वाले टाइटल होते हैं, इसमें जनता जनार्दन बहुत ज़्यादा भ्रमित हो जाती है। लेकिन तमाम लोग इस टाइटल का संबंध किससे जोड़ेंगे? 75% हमारे कागजी जिज्जा से, बाकी के भाई किसी से भी जोड़ सकते हैं। तो चलिए आज का जो रंगारंग कार्यक्रम है शुरू करते हैं बिना कोनो देरी के।
तो भाई कंघा वंघा मिल नहीं रहा था हमारी जिज्जी का, और नेल पेंट की कहानी बताई गई, जो उसके ऊपर नेल पेंट के ऊपर नेल पेंट लगी गई है ना। उसके बाद कंघा, मॉइस्चराइज़र वाली क्रीम, नीचे मम्मी कर रही थी इंतज़ार, ऊपर हमारे जिज्जी थे बेकरार। नीचे ऊपर की कहानी जनता जनार्दन भी बहुत चुटकी लेती है कि भाई इनका सबका जो जिंदगानी बीती जा रही, नीचे ऊपर ऊपर नीचे, भाई सब्जी नीचे फुलके ऊपर, कबो ऊपर बातें नीचे चाय, तो ये सब चलता रहता ऊपर नीचे ऊपर नीचे। मम्मी जी आज मॉइस्चराइज करेंगी अपनी स्किन को और उसके बाद मम्मी करेंगी साइन। वाह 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 मम्मी जी, आय हाय मॉइस्चराइजर लगावा जाएगा। चलो बढ़िया, मम्मी जी की दमकती त्वचा का राज। वैसे मम्मी जी का रिटायरमेंट हो चुका है ना दर्शकों, तो बग्गे ने बोला था कि मम्मी जी का यूट्यूब चैनल खोलेगा। मम्मी जी का चैनल किधर है भाई, क्यों नहीं अभी तक खोला गया? मम्मी जी उसमें अपनी मनपसंद चीज़ें बताती, मम्मी जी का का खाती, उन सब चीज़ों से रूबरू कराती। मम्मी जी का चैनल खुला नहीं दर्शकों, देखो ये गलत बात है, वादा खिलाफी नहीं होनी चाहिए। और मम्मी जी का भी स्वच्छंद चैनल होना चाहिए जिसमें वो अपने विचार बताएंगी। घर में सबके पास है, मम्मी जी के पास क्यों नहीं? मम्मी जी कबो तुम्हारे वीडियो में आ जा रही, कबो तुम्हारे, और कबो बड़कन्नी जब आती है तो भाई मम्मी जी का वो खूब फ़ायदा उठाती हैं। मम्मी जी के रोंधे रोंधे थंबनेल लगाए के, मम्मी जी से ऐसी वैसी बातें करके, पापा जी की याद दिलाए के, पापा जी रहते थे तो आप का करती थी, फलान ढमाक, शिमला की यादें, कितना खुदम खुदाई करती है उसको ना व्यूज़ के लिए तो मम्मी जी का भरपूर यूज़ करती है, है ना। तो इससे अच्छा मम्मी जी देखिए एक ऐसी महिला है जो भाई यहाँ पर ब्लॉगर नहीं है लेकिन फिर भी फेमस है। इसी तरीके से हमारा नोना जिज्जा, नोना जिज्जा भी ब्लॉगर नहीं है लेकिन उसके बावजूद भी जनता जनार्दन उनको कितना इंटरेस्ट के साथ बात करती है, कितना जानती है। तो भाई इन लोगों का भी चैनल होना चाहिए। अब नोना जिज्जा तो भाई देखिए जॉब वॉब करते हैं, है ना, तो वो तो बन नहीं पाएंगे ब्लॉगर, तो मम्मी जी को तो बनाए दो भाई, हैं। उनके पास भी जो डॉलर आए और फिर वो भी कंपटीशन करेंगी, हैं, कि हमारा कोई कंटेंट ना चुरा ले, तब मज़ा आएगा दर्शकों। एक कोनो इधर छत पे, एक कोनो चौबारे में, और एक कोनो द्वारे में, एक कोनो भाई इधर उधर। जब अरे बड़कन्नी जिज्जी आ जाएंगी तो और ज़्यादा ना बढ़ जाएंगे लोग, कितना मज़ा आएगा है। एक घर में चार चार ब्लॉगर, और इतना ज़्यादा कुछ हुआ कह के देखिए अभी ना जो बग्गी को पैसा लेने के लिए भाई इसके आगे हाथ फैलाना पड़ता है, और बग्गी का कहीं दिमाग ख़राब हो गया तो वो भी अपना एक अलग स्वच्छंद चैनल <laughs> खोल लेगी। तो भाई पूरे घर में बस हेलो गाइस दाल बन रही, हेलो गाइस फुलके फूल रहे, हेलो गाइस मैं नीचे बैठ के सब्जियां छील रही हूँ, हेलो गाइस मैं हूँ झूठ की दीवानी, इन सबको मैं दिखाऊंगी क्योंकि मैंने बिजनेस दिया है। हम्म, कितना अच्छा लगेगा, ऐसे काम होगा। <laughs> खैर देखते हैं आने वाले टाइम में हमारे मम्मी जी का चैनल आता है कि नहीं। फ़िलहाल हम छुटकन्नी के वीडियो पे थोड़ी सी कर लेते हैं वार्तालाप। लेकिन दर्शकों जैसे भैया मॉइस्चराइज़र वाले क्रीम जिज्जी नीचे लेके आए, मम्मी जी वाला फिर एक विवाद गरमाएगा।
देखिए, इससे पहले भी एक विवाद हो चुका है। छुटकन्नी जिज्जी ने बहुत पहले कुछ उनको बॉडी बॉडी केयर है ना, ये कौन सा प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, कौन सा brand, hmm I think body care का है ना। तो भाई उसके बारे में वार्तालाप हो रही थी, हमार मम्मी जी बोल रही थी कि यू हमार बड़कन्नी ने दिया, यू हमार बड़कन्नी ने दिया, और छोटकन्नी जिज्जी एकदम रिसियाए गए। फिर से आज वह सिलसिला कह रही हैं जो मॉइस्चराइजर वाली क्रीम है हमने दिया, और हमार मम्मी जी कह रहे ना बड़कन्नी ने दिया। अरे मम्मी जी, छोटकन्नी ने दिलाया तो उसको भी थोड़ा मोड़ा क्रेडिट दे दीजिए, आखिरकार वही दिलाएगी। बड़कन्नी यहाँ नहीं पटना में है, ये बात को काहे भूल जाती हैं। <laughs> अभी ना यहाँ आपको यही शॉपिंग कराएगी, यही आपको बाहर ले जाएगी, स्टेटस वाले फ़ोटो खिंचाएगी और थोड़ा थोड़ा बाहर का खियाएगी पियाएगी। मम्मी जी आप भी ना यार, आप ना, आप कहती थी कि भाई ऐसा जो पास में बच्चा हो कि तारीफा करो। देखो आपने बोला था छुटकन्नी के वीडियो में, I think छुटकन्नी ने बताया था कि मम्मी जी एक अपना मूल मंत्र अपनाती हैं कि जो बच्चा पास में होता है उसकी तारीफा करती हैं। तो मम्मी जी अभी आपका बच्चा कौन सा पास में है? ऑफ कोर्स छुटकन्नी, काम भी वही आएगी। तो भाई तारीफा और जो क्रेडिट अगर वाकई में लाई है, एक चीज़ दर्शकों समझ में नहीं आता, मम्मी जी का जो प्यार मोहब्बत वो बड़कन्नी के साथ ज़्यादा का है। हमेशा जनता जनार्दन ने बोला कि छोटकन्नी को मम्मी जी ना फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं, ऐसा आपको भी लगता है का? तो दर्शकों फाइनली छोटकन्नी ने सोच लिया कि अब मम्मी जी का मैं करूँगी मेक ओवर। मम्मी जी को क्रीम लगवाने के बाद भाई नेल पेंट लगाया गया और छोटकन्नी ने वादा किया है कि मम्मी जी मैं आपको हेयर स्टाइल भी करूँगी। हैं वाह मम्मी जी, चलो खैर अब मम्मी जी को यहाँ पर कंटेंट बनाया <laughs> जाएगा, कोई बात नहीं। देखिए अगर बग्गा के पास बग्गी है तो मैं छुटकन्नी के पास मम्मी है। लग रहा है फाइनली मम्मी जी इस पाले में आ ही गई। इससे पहले दर्शकों मम्मी जी सबसे ज़्यादा सहयोग किसको देती थी? ऑफ कोर्स बग्गे के वीडियो में आती थी, और छुटकन्नी को भी कई बार बुलाया गया है। जब शादी वादी हो गई थी, जब अपने वहाँ पर थी, तब भैया वीडियोस बड़े डावाडोल हो गए थे बग्गे के। तब हम तो भाई प्लान बना हुआ था कि हर सैटरडे तुम इधर आओगी। फिर भाई जनता जनार्दन सब याद करिए, पंच परमेश्वर से you permission मिला था कि हर सैटरडे हमार छुटकन्नी जी अपने मायके जाएगी, संडे को शाम को आ जाएगी। वो सब कंटेंट की खातिर हुआ था दर्शकों। ऐसा आप ही लोग कमेंट करके बताते हैं, हमको का ही पता, हम उस टाइम वहाँ थोड़े थे हैं। अब ऐसा थोड़ा है कि भाई गाली गलौज वाले चैनल की तरह हमारे अंता चच्छू हुए, आंखें बंद करो और हमें पता चल जाए कि उनका चप्पल कहाँ, उनका जूता कहाँ, उनके फ्राक कौन यूज कर रहा है, कटोरिया बर्तन <laughs> कौन यूज कर रहा है। ये सब ना गाली गलौज वाले चैनल का सब कुछ मालूम है, उनकी सबकी कुंडली जागृत है, कुंडलनी है जो शक्तिमान में वो जगाते थे। हम्म, फिर गीता विश्वास से ऐसे आंखें बंद करके टेलीपैथिक वाली बातें करते थे, याद आवा? सब ये गाली गलौज वाले चैनल उनको पता है। दर्शकों फिर काम की बातें बताई जाती हैं कि भैया बग्गे ने झाड़ू लगाया, मैंने पोछा लगाया और खाना ऑफ कोर्स दुपट्टा ने बनाया है। और दुपट्टा अब खाए रही। अब यहाँ जो बाहर का बेड़ा है वो गर्द पहले मतलब <laughs> साफ सुथरा पहले छटकन्नी की जगह बड़कन्नी करती थी। बड़कन्नी की याद आए रही। इससे पहले वीडियो कॉल भी आई थी, अरे कल के वीडियो में दुपट्टा का वीडियो। फिर भाई जिज्जी ने बोल दिया कि इससे पहले मम्मी जी ने और जो हमारे बड़कन्नी जिज्जी ने यहाँ बेड़ा गर्द किया है, लेकिन आज मैं यहाँ पर सफाई करूँगी। आए वही के बाद इतना सब कुछ करने के बाद मैं खाना खाऊंगी। लेकिन फिर एकदम से पुरानी यादों में चली गई कि पुराने टाइम पे हम कैसे वीडियो बनाते थे, कैमरा चलाते थे, कैमरे से वीडियो बनाना, लैपटॉप पे फुटेज लाना, फिर एडिटिंग करना और उसके बाद अपलोड करना, वो मेहनत और आज का मेहनत, आप लोगों की लाइकिंग छुटकन्नी बड़कन्नी के लिए आज भी आप उतना ही पसंद करते हैं जितना पहले पसंद करते थे। तो जी जी इसमें ना थोड़ा परिवर्तन आएगा, आप माने या ना माने। स्टार्टिंग में जो आप लोगों की ब्लॉगिंग थी ना, लोग ना बहुत प्यार से देखते थे कि वाह गांव के लोग हैं, सीधे साधे लोग हैं। जिस तरीके से आप पुराने घर में अपना नया नया शुरुआत करे थे, पेपर ऊपर चिपका के आपकी किचन हुआ करती थी और आप लोगों की बातों के कोई डबल मीनिंग नहीं होते थे, कोई इतनी ज़्यादा टोंटबाजी नहीं होती थी, वो ब्लॉगिंग ही आपकी अलग थी। और अभी तो आप सबको पता है कि हर एक चीज़ में एक एक टाइटल में भी ना किसी के लिए कुछ ना कुछ संदेश होता है, किसी के लिए तीर होता है, किसी के लिए कमान होता है। तो वो ब्लॉगिंग बहुत चेंज हो चुकी है, सब्सक्राइबर भी बहुत ज़्यादा चेंज हो चुके हैं। वो टाइम आपका अलग था। I think आपको समझ में आ गया होगा मेरे कहने का मतलब। इस बीच में आपने जो यहाँ पर अपनी वीडियोस का मैटर बदला है, जो अपनी पर्सनल लाइफ को यहाँ पर रखा है, जिस तरीके से आपने लाइव करी है, जिस तरीके से आपने यहाँ पर टोंटबाजी वाले वीडियोस बनाई हैं, चाहे वो सत्तावन मिनट पैंतालीस मिनट वाली वीडियो हो, वो सारी चीज़ों ने लोगों का नज़रिया बदल दिया है। मुझे पता है कि टरू वाले नहीं मानेंगे, आप अगर ठंडे दिमाग से सोचेंगे तो आप समझ जाएंगे कि मैं क्या कहना चाहती हूँ। काश कि जो पहले आपने शुरुआत किया था आज भी वही होता। छोटी बातें, बड़ी बातें, ऐसी बातें, वैसी बातें, बहुत सारी बातें ज़िंदगानी में होती हैं, लेकिन सारी चीज़ें यहाँ ऑन कैमरा दिखाना अच्छी चीज़ नहीं होता है। बाकी समझदार के लिए इशारा ही काफ़ी। वही के बाद भाई झाड़ू लगाते लगाते हमारे जिज्जी ने बहुत सारी छोटी छोटी मगर मोटी बातें करी हैं। मम्मी जी की बातें, ऑफिस से लेके अभी जो एंजॉयमेंट कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, कितना एक्सरसाइज कर रहे हैं। हाँ, मम्मी जी भंडारे में गई थी, दुपट्टा आई थी बुलाने कि चलो जिज्जी खा लो। हैं, मम्मी जी का सीन बता दिया गया कि भाई मम्मी जी तो आज भंडारे में गई हैं। दर्शकों, जब भी हमारे मम्मी जी भंडारे में जाती हैं तो भैया एक टाइम का तो इंतज़ाम हो ही जाता है घर का, सबका।
पूरा आज हमारे जिज्जी ने प्रण कर लिया था कि आज पूरा बेड़ा साफ करके रहेंगे। दर्शकों बेड़ा तो बेड़ा, जिज्जी ने पूरी रोड तक साफ कर डाली अपने घर के सामने की। आए हाय, कहीं इंतज़ार तो नहीं कर रहे हैं कि साजन जी फिर से गाड़ी लेके निकल आए, इस बार हम ना डबल और ट्रिपल यूट्यूब पर बयान दर्ज करें। काश कि जिज्जी आपने ये सब ना किया होता। सच्ची में अगर वाकई में आप जाना चाहती थी तो जो ये आपने छोटी छोटी मगर मोटी बातें करी हैं ना करी होती तो आज कहानी कुछ और होती। क्योंकि कुछ भी हो यार, तुम लोगन का जो भी डिसीज़न है, पर कहीं ना कहीं उसमें आपका बच्चा सफ़र करेगा, उसके लिए बहुत बैड फील होता है। इतना ढाई तीन साल बीते जा रहे हैं उसकी ज़िंदगी का, पापा जी का प्यार नहीं मिल पा रहा है। बाकी किस तरीके से आपका चल रहा है आप देख ही रहे हैं, कभू कोर्ट, कभू कचहरी, कभू इधर बयान, कभू उधर बयान, कभू इधर जाना। और जिस तरीके से आप अक्सर यहाँ बताती रहती हैं कि बहुत आपको बातें करनी पड़ती हैं, बहुत आप बिज़ी रहती हो, मुंह दर्द होने लगता है, तो सोच लीजिए किस हद तक आपका इन्वॉल्वमेंट है अदर एक्टिविटीज़ में और किस तरीके से बच्चे का आपका वो सब चल रहा होगा। तो कितना अलग चीज़ें हो रही, काश ये सारी बीच में चीज़ें ना हुई होती। हम्म आप जब फर्स्ट एनिवर्सरी अपना सॉर्ट आउट करने के लिए शिमला गए थे, काश उस टाइम आपकी कहानी पलट जाती तो आज कहानी कुछ और होती। फिर भाई ननंद भौजाई का जो रंगारंग कार्यक्रम हुआ है, छोड़ दो आंचल जमाना क्या कहेगा, आय हाय, ये वाला जो चल रहा है ना कुछ अलग लेवल पे जाता है। मतलब भाई ये रिश्ता का कहलाता कबो टोंटबाजी में बदल जाता है तो कबो ई वाली बॉन्डिंग दिखाई जाती है। मतलब अब बोल के नहीं, एक्सप्रेस करके, फ़ोन के सामने ऐसी ऐसी चीज़ें करके। चलो वेरी गुड, ये जब नेचुरल हो जाएगा तो बात ही अलग होगी। हम्म, इतना सारा काम, इतनी सारी बातें करने के बाद भाई एक जो वहाँ से सामान आवा था नीचे से ऊपर ले जाए के, भाई जो कपड़ा होते हैं ना, अरे वही पोछन पोछाई वाले हैं, तो भाई उनको पहले गिना जाता है, फिर धोया जाता है, फिर टांगा जाता है, फिर गिना जाता है, फिर सुखाया जाता है। मतलब एक दो मिनट तो भाई उमा कंटेंट मिल गया है। फिर भैया वो इलेक्ट्रीशियन भैया आते हैं, उनकी कहानी सुनाई जाती है पूरी कि ऊपर न कर पा रहे थे, नीचे न कर पा रहे थे, बहुत ज़्यादा परेशान हो जा रहे थे, कुकिंग तक नहीं कर पा रहे थे। है जिज्जी, हमारे जिज्जी को बहुत ज़्यादा शौक है ऊपर फुलके फुलाने का, नीचे सब्जी लाने का, फिर खाने का। इसके अलावा भाई जिज्जी ने एक सफाई भी दे दी कि हैं हम ना नीचे काम करवा देते हैं, हेल्प कर देते हैं, लेकिन हम बिल्कुल भी हेल्प नहीं लेते हैं, क्योंकि जनता जनार्दन टारगेट करती है ना कि भाई इन सब की नई नई शादी हुई है, जब देखो तुम टांग ले जाती हो, कबो कोर्ट कचहरी तो कबो अपने काम के लिए, कबो स्कूटी पे, है ना। तो ये सारी चीज़ें जनता को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही। और भाई पेंटिंग भी नीचे से, पेंटिंग का भाई फ़ोटो का वो कोलाज जो था ऊपर आ चुका है। और मम्मी जी ने कहा काहे उठा ले जा रही है, ये तो यहाँ लगा रहा है, लेकिन हमारे जिज्जी का मन है कि ऊपर भैया अब इलेक्ट्रीशियन भैया से ठुकाई इधर उधर क्लीन लगाए के अपने जो है कोलाज ऊपर टांगेंगे।
वैसे जिज्जी विगत दिनों में आपने प्यार बहुत जताया, लेकिन कहीं भी कोलाज में जिज्जा जी मतलब आपके कागजी पति नज़र नहीं आए। हम्म? चलिए समझ रहे हैं वो सब काहे के लिए था, है ना। अब वो सारे परिवर्तन हो चुके हैं, जो चाहिए था मिल गया। देखिए जनता जनार्दन, आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि कहानी कहाँ से ट्विस्ट हुई थी, कितना कौन जाना चाहता है और कितना परसेंट अभी ये बदल चुकी हैं। विगत पाँच छः दिनों में अगर आप याद करें तो भाई इन्होंने क्या क्या नहीं दिखाया, क्या क्या मतलब ये एकदम से जब स्विच होती हैं, इससे ये पता चलता है कि भाई प्रीवियस अगर आप इतना ज़्यादा पगलाए थे किसी के लिए, फिर एकदम से आपके विचार बदल गए। अब अगर आपका जो है जो भी था सेक्शन नाइन अगर डिस्पोज हो गया, अब उसके बाद फिर आपके विचार ही बदल जाएंगे। <laughs> यही सारी चीज़ें होती हैं जो सवाल उत्पत्ति कर देती हैं और फिर से सवाल दिमाग में आ रहे हैं। क्यों? क्योंकि ऐसी चीज़ें होती हैं ना तो एकदम से किसी के लिए नफ़रत जाग सकती है, ना तो एकदम से किसी के लिए प्यार जाग सकता है, और एकदम से ख़त्म भी नहीं हो सकता। यही चीज़ें सवाल उठाती हैं। फिर से वही सवाल, अभी दो तीन चार दिन से जो एकदम पगलाई थी, अब प्यार गायब। हम्म क्यों? अभी भी आप इजहार करिए अगर इतना ज़्यादा आप बेकरार हैं। अब स्क्रिप्ट चेंज, तो भाई जनता जनार्दन इसीलिए कंफ्यूज हो जाती है क्योंकि इनके जो खाने के और दिखाने के दांत होते हैं वो दूसरे ही होते हैं और इतने दिनों में हमने दूसरे ही देखे हैं। आपको क्या लगता है ये सारी चीज़ें एकदम से हो सकती हैं? बिल्कुल भी नहीं। तो इस वीडियो में आपको क्या लगता है ये टाइटल किसके लिए था? <laughs> कुछ समझ पाए? समझ जाइएगा अपने हिसाब से। जो भी लगता है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जिज्जी के जो प्रीवियस कहानी थी, जो पुराने दिनों में ले गई थी, उन दिनों में और इन दिनों में कितना अंतर है, जो पुराने सब्सक्राइबर होंगे बहुत अच्छे से कुछ ही शब्दों में इनको डिफाइन कर देंगे। इसीलिए मैं इन पे जब भी ट्रस्ट करना चाहती हूँ मैं नहीं कर पाती हूँ। क्यों? क्योंकि जो इंस्टेंट एकदम बदल जाती हैं, ऐसा भाव होता ही नहीं। मतलब ये कौन सा नेचर है? एकदम आप हीर रांझा वाला प्यार दिखाएंगे, एकदम आप नफ़रत ले लेंगी और एकदम से हम आपको जानते नहीं आप कौन, ऐसा होता ही नहीं है। लेकिन अभी ऐसा करके दिखा रही हैं, that means भाई <laughs> इनका स्क्रिप्ट ही है। हम्म तो भाई आपको क्या लगता है आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई अपडेट के साथ, एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।